हे हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे बिटकॉइन के बारे में, साथ ही में हम यहाँ पर बात करेंगे इथेरियम के बारे में और बात करेंगे कुछ ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। और अब इस टाइम पे अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन के प्राइस के अंदर जो डाउनफॉल हमें देखने को मिला है, उस डाउनफॉल के कारण हमें बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर भी एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला है। तो इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में हम उसके ऊपर डिस्कस करेंगे और बात करेंगे यहाँ पर हॉबी ग्लोबल का जो स्टेबल कॉइन है उसको लेकर अभी इस टाइम पे जो भी अपडेट्स निकल के आ रही है उसके ऊपर भी पूरा डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो। बाकी अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो, मेक श्योर अपने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना चाहते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया, वहां से जाके आप जरूर से ज्वाइन भी कर सकते हो। अगर आप स्टेबल कॉइन्स की बात करोगे तो स्टेबल कॉइन्स का पेग लूज करना हमें यहाँ पर टेरालूना का जो स्टेबल कॉइन था उसी से हमें यहाँ पर पहले बार देखने को मिला। एंड आफ्टर that पहले बार मतलब जब भी टेरालूना का हुआ था तब यहाँ पर सक्सेसफुली ये डीपेग हो गया था, जिसके कारण बहुत सारे लोगों का पैसे भी यहाँ से गया है, ठीक है। उससे पहले भी स्टेबल कॉइन्स डीपेग होते थे लेकिन टेरालूना की तरह नहीं हुआ है। तो जब से टेरालूना का केस हुआ है उसके बाद से जब भी कोई भी स्टेबल कॉइन डीपेग होता है तब हमें यहाँ पर बहुत सारे अपडेट्स देखने को मिलता है। अब इस टाइम पे देखोगे तो कुछ दिन पहले टी आर एक्स का जो स्टेबल कॉइन है उसके अंदर भी हमें डीपेग देखने को मिला और इस टाइम पे हमें हॉबी ग्लोबल का जो एक्सचेंज है उसका H U S D stable coin उसने वन डॉलर का जो पेग है उसको लूज कर दिया, ठीक है। अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर उसका यही कहना है कि यूएस डॉलर के कंपैरिजन में हॉबी ग्लोबल का H U S D fifteen percent जो है यहाँ पर नीचे आ गया था, ठीक है। समवेयर अराउंड 85 टू 84 यहाँ पर सेंट्स के आसपास जो है हमें हॉबी ग्लोबल का स्टेबल कॉइन देखने को मिल रहा था। तो अब इस टाइम पे देखोगे तो यहाँ पर हॉबी ग्लोबल का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उनका यही कहना है कि अभी इस टाइम पे सब कुछ डीपेग जो हुआ था वो पेग ऑलरेडी हो चुका है, अभी इस टाइम पे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर हॉबी के बारे में ये डिटेल्स में पता लग गया होगा। बाकी मैं आपको यही बोलूँगा कि जितने भी कॉइन्स का स्टेबल कॉइन्स है आपको स्टेबल कॉइन्स के ऊपर ज़्यादा नज़र रखनी है। अगर आपने किसी भी कॉइन का स्टेबल कॉइन वाला जितने भी ऑल्ट्स हैं उनके अंदर अगर आपने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है तो उसका स्टेबल कॉइन के ऊपर आप ज़रूर से देखना, अगर वो डीपेग होता है तो हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम बिटकॉइन के बारे में डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं। तो बिटकॉइन के अभी इस टाइम पे प्राइस को देखोगे तो बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें लगातार एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। लाइक अभी इस टाइम पे बिटकॉइन का प्राइस हमें देखने को मिल रहा है twenty two thousand seven hundred seventy के आसपास, ठीक है। तो कल हमने डिटेल्स में डिस्कस किया था कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या पॉसिबल मूवमेंट्स हो सकता है। तो अब इस टाइम पे देखोगे तो ये जो जोन था ये बिटकॉइन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, लाइक 23,200 के आसपास। इसी जोन को बीटीसी यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया, ठीक है। तो यहाँ से हमें डायरेक्टली प्राइस के अंदर एक डाउनफॉल देखने को मिला एंड आफ्टर that हमें बिटकॉइन के प्राइस जो है इसी जोन के आसपास 22,730 के आसपास हमें प्राइस देखने को मिला है, ठीक है। अभी इस टाइम पे एग्जैक्टली क्या हो सकता है, क्या बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें और भी डाउनफॉल देखने को मिलेगा या नहीं? तो मेरे हिसाब से क्या होगा कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें और भी थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। लाइक बिटकॉइन अभी इस टाइम पे जिस जोन के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है, तो ये जो जोन है ये बीटीसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस जोन को बिटकॉइन को एनी how hold करना पड़ेगा। अगर बिटकॉइन इसी जोन को होल्ड नहीं कर पाता है तो हमें प्राइस के अंदर और भी डाउनफॉल देखने को मिलेगा। लाइक बिटकॉइन के प्राइस हमें नेक्स्ट जो है इन लेवल्स तक देखने को मिल सकता है, लाइक 21,000 के आसपास भी हमें बिटकॉइन के प्राइस इजीली देखने को मिल सकता है। तो गाइस अगर आप वीडियोस देखते हो रेगुलर बेसिस में तो कल के वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बोला था कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या पॉसिबल मूवमेंट हो सकता है। तो एक्जैक्टली हमें उसी पॉसिबल मूवमेंट्स के ऊपर जो है बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बिटकॉइन के लिए जो मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो है 22,452 के आसपास जो है हमें बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिल सकता है, ठीक है। ऐसा कोई बात नहीं है कि बिटकॉइन के प्राइस यहाँ तक नहीं आएगा। मेरे हिसाब से बिटकॉइन के प्राइस 22,400 वाला जो जोन है इसी जोन तक भी टच कर सकता है। अगर इसी जोन तक बिटकॉइन के प्राइस आ गया तो हमें जो है बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर भी एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब इस टाइम के लिए फॉर नाउ आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही होगा कि अब इस टाइम पे आप थोड़ा वेल प्रिपेयर्ड रहो। किसी भी कॉइन के अंदर लॉन्ग या शॉर्ट करने जा रहे हो, ज़्यादातर टाइम पे इस टाइम पे तो हर कोई शॉर्ट में ही जा रहा है, तो आप स्टॉप लॉस का यूज जरूर से करो। विदाउट स्टॉप लॉस आप यहाँ पर कोई भी ट्रेड मत लेना, ठीक है। आज फ्राइडे है, कल से यहाँ पर वीकेंड स्टार्ट होने वाला है। हम सबको पता है कि वीकेंड के टाइम में बहुत कम ऐसा होता है कि मार्केट के अंदर हमें बहुत ज़्यादा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है। तो वीकेंड के टाइम में काइंड ऑफ हमें एक साइडवेज कंडीशन में मार्केट देखने को मिलता है। तो इसके लिए अभी इस टाइम के इस टाइम पे फॉर नाउ आप अपने एंड से जरूर से देख लेना कि एग्जैक्टली आपको क्या करनी है। मेरे हिसाब से आपको अगर आप शॉर्ट कर रहे हो तो शॉर्ट साइड में आपको स्टॉप लॉस का यूज जरूर से कर लेनी है और फंड्स जितना कम हो सके उतना कम फंड्स जो है आप यहाँ पर एकुमुलेट करके ट्रेड करो, ताकि ये जो अभी इस टाइम पे साइडवेज मार्केट चल रहा है इस मार्केट के अंदर आप सर्वाइव इजीली कर पाओ, ठीक है। I guess आपको यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में समझ में आ गया होगा। बाकी बताने के लिए ऐसा ऐसा कुछ है नहीं, बट मैं आपको यही बोलूंगा कि 22,400 के आसपास जो जोन मैंने आपको बताया उसी जोन के अकॉर्डिंग आप जरूर से वेट करो। यहाँ पर अगर बीटीसी सपोर्ट सस्टेन नहीं कर पाए तो हम 21,000 के आसपास भी इजीली जा सकते हैं, ठीक है। तो अब इस टाइम पे अगर आप देखोगे तो इथेरियम के प्राइस के अंदर भी हमें एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला है। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर बिटकॉइन के प्राइस के अंदर डाउनफॉल देखने को मिलेगा तो इथेरियम के प्राइस के अंदर भी हमें डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो इस टाइम पे इथेरियम के प्राइस को देखोगे तो Ethereum is suppose to take take support on that lower trend line, ठीक है। तो ये जो लोअर ट्रेंड लाइन है ना, इस लोअर ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग इथेरियम को सपोर्ट लेना चाहिए था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिटकॉइन के अंदर जो भी हमें डाउनफॉल देखने को मिला है तो उसके चलते हुए इथेरियम के अंदर भी हमें एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। लाइक इथेरियम के प्राइस अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर 1865 के आसपास ये जो चैनल है ना, यहाँ पर इस चैनल के आसपास जो है प्राइस मूव कर रहा था, जाके नीचे वाला जो ट्रेंड लाइन है उसी ट्रेंड लाइन के आसपास इथेरियम मल्टीपल टाइम से सपोर्ट ले रहा था। उसके बाद प्राइस के अंदर हमें कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पर एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा था। तो जब प्राइस ने इसी लोअर ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया उसके बाद प्राइस के अंदर हमें एक अच्छा सा डाउनफॉल देखने को मिला। तो अभी इस टाइम पे एक्जैक्टली इथेरियम के अंदर क्या हो सकता है, तो मेरे हिसाब से अभी इस टाइम पे फॉर नाउ मैं इथेरियम के अंदर कोई भी लॉन्ग या शॉर्ट के लिए पोजीशंस ओपन नहीं करूंगा। और अगर मैं यहाँ पर लॉन्ग या शॉर्ट के लिए पोजीशन ओपन करता हूं तो मैं यहाँ पर एक बहुत स्मॉल अमाउंट में एकुमुलेट करूंगा और ज्यादातर मैं अभी इस टाइम पे प्रेफर करूंगा इथेरियम के अंदर शॉर्ट करने के लिए रेदर देन डूइंग लॉन्ग, ठीक है। बाकी आप जो भी करना चाहते हो तो फिर आप अपने एंड से जरूर से देख सकते हो। और इस टाइम के लिए फॉर नाउ अगर आप लॉन्ग या शॉर्ट दोनों में से जाओगे तो यहाँ पर जो है आपका लॉस होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि अभी इस टाइम पे मार्केट के अंदर आपको मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। और बिटकॉइन के ऊपर तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है। बाकी इथेरियम के अंदर अगर आप एंट्री लेना चाहते हो तो फिर आप थोड़ा वेट कर सकते हो, लाइक मार्केट को थोड़ा स्टेबल होने दीजिए। आपको जब पता लगे कि एग्जैक्टली प्राइस कौन से डायरेक्शन के डायरेक्शन में जाने वाला है, अपवर्ड डायरेक्शन में या फिर डाउनवर्ड डायरेक्शन में, उसके बाद जाके जो है आप यहाँ पर थोड़ा कंफर्मेशन के साथ आप अगर अगर ट्रेड लगाओगे तो उस ट्रेड के अंदर जो है आपका सक्सेस होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होगा। तो इसके लिए आप इस टाइम पे थोड़ा वेट एंड वॉच जरूर से कर सकते हो। बाकी कल रात को जो भी मार्केट के अंदर डाउनफॉल हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपने हमारे प्रीमियम से भी बहुत सारे प्रॉफिट किए होंगे। तो मैं आपको यही बोलूंगा कि जो भी प्रॉफिट आपने ऑलरेडी किया है उनको आप फिर से मार्केट को मत दीजिए। जो भी आपने प्रॉफिट किया है उन प्रॉफिट में से परसेंट वन परसेंट का जो है यहाँ पर जो भी फंड है उसको निकालिए और उसके बाद आप अभी इस टाइम पे करंट मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो फिर आप जरूर से कर सकते हो, ठीक है। अभी इस टाइम पे मैनिपुलेशन बहुत देखने को मिलेगा। अगर आप शॉर्ट में जाओगे तो यहाँ पर कॉइन का प्राइस ऊपर चला जाएगा, अगर आप लॉन्ग में जाओगे तो फिर यहाँ पर कॉइन का प्राइस नीचे चला जाएगा। तो इसके लिए आप थोड़ा वेट जरूर से करो, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर चलिए हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं हमारा सबसे पहला जो ऑल्ट कॉइन उसके बारे में। और इथेरियम को लेकर मैं आपको एक ही चीज़ बोलूंगा कि इथेरियम के अंदर अभी इस टाइम पे इन्वेस्ट करना मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी थोड़ा ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा टाइम हम वेट कर सकते हैं, वेट एंड वॉच कर सकते हैं, आफ्टर that हम यहाँ पर अपना इन्वेस्टमेंट जरूर से लगा सकते हैं, ठीक है। तो एप कॉइन को लेकर मुझे बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहा था आ रहा था कि बहुत सारे आप में से बहुत सारे सब्सक्राइबर मुझे बोल रहे थे कि सर एप कॉइन के ऊपर हमें बताइए कि एप कॉइन के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है, ठीक है। तो एप की प्राइस अभी इस टाइम पे देखोगे तो 5.6155 के आसपास एप का प्राइस अभी इस टाइम पे हमें देखने को मिल रहा है। तो एप कॉइन क्या है कि एक हाइप बेस्ड कॉइन है जो कॉइन कुछ दिन पहले ही लॉन्च हुआ था। और एप का अगर आप ऑल टाइम हाई की बात करोगे समवेयर अराउंड टेन टू twelve dollar के आसपास हमें एप का प्राइस देखने को मिला था, ठीक है। तो मुझे एक्चुअली यहाँ पर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं एप कॉइन को लेकर, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों ने स्पॉट में लॉन्ग टर्म के लिए एप कॉइन को होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। तो एप कॉइन के लिए मैं आपको यही बोलूंगा कि ये एक हाई बेस्ड टोकन है, तो जब भी हमें बिटकॉइन के प्राइस के अंदर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा तब इस कॉइन के अंदर भी आपको एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो इसके लिए अगर आप इसको जब भी प्राइस ऊपर जाए तब आप अपना प्रॉफिट को बुक करना चाहते हो तो फिर आप जरूर से कर सकते हो। और बाकी रही बात इसकी फंडामेंटल की, तो ये सब मुझे उतना उतना नहीं पता है, बट जस्ट मैं आपको यही बोल सकता हूँ कि एप के अंदर इन्वेस्ट करने से अच्छा है आपके पास और भी ऐसे बहुत सारे बेटर ऑप्शन है, उन ऑप्शंस के साथ आप जा सकते हो और जहां पर आप इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फिर से आपको माना के ऊपर बोलूंगा कि माना अगर आप यहाँ पर एंट्री लेना चाहते हो तो अभी इस टाइम पे क्या है कि आप थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हो माना को लेकर, ठीक है। तो माना के अंदर मेरे हिसाब से माना का प्राइस हमें इसी जोन के आसपास देखने को मिल सकता है जीरो पॉइंट जीरो सेवन एट के आसपास। तो यहाँ पर अगर आपको माना के प्राइस देखने को मिले तो फिर आप यहाँ पर अपना एंट्री जरूर से बना सकते हो। और I think यहाँ पर क्या हो सकता है कि माना के प्राइस के अंदर हमें और भी थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, और जितना ज्यादा डाउनफॉल हमें माना के प्राइस के अंदर देखने को मिलेगा उतना ज्यादा जो है आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए एक्युमुलेट कर लेना, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए माना आपको बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट बना कर देगा, जो कि मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ मल्टीपल टाइम्स डिस्कस भी करके रख चुका हूँ, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा कि एक्जैक्टली बिटकॉइन एंड बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। उसके बाद भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है फिर क्वेश्चन है किसी भी चीज को लेकर आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर भी जरूर से बता सकते हो। और मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।